नमस्कार दोस्तो जेटिक वीडिये चलेंग में आपका एक बार फिर से स्वागत है और आज हम पढ़ेंगे कि हम one drop down list on the basis of another drop down list कैसे fill कर सकते हैं using javascript okay so आज का मान तोटिल किस बारे में है how to fill one drop down list on the basis of other drop down list okay so that is how to populate इसका हम दुसरी तरीके से कैसे बहु सकते है how to populate one drop down list on the basis of another drop down list on the basis of javascript जातर javascript यूस करके हमें drop down list fill कर नहीं है तो चलिए coding चुरू करते हैं so html में ले लेते हैं title में देता हूं fill drop down list okay now अब हमें क्या करना है हमें एक drop down list बनाने होगी है okay क्यूं क्यूंकि हमें one drop down list on the basis of another drop down list fill करना है तो पहले हम एक static drop down list बना लेंगे so इसके लिए मैं select tag use करूँगा select selects में हम number of options पूट करेंगे और यहां colors ले लेता हूं जैसे copy करता हूं paste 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 four colors लेंगे हमने drop down list लिपने so green yellow blue और red यहां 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 ready कर लिए हमने इसा आपको run करके बताता हूं so यहां अपनी drop down list यहां ready हो चुकी है और इसे में एक design के लिएम नाम दे देता हूं choose and option okay choose an option now अब हमें क्या करना है javascript use करके दूसरी drop down list fill out करना है so जब भी हम javascript use करते हम id जरूर देते थे इसे मैं id देता हूं d1 और इसे मैं id देता हूं green इसे id देता हूं yellow sorry और नीचे होगा id blue और इसके नीचे होगा id red हम id दूसरी भी दे सकते हैं ऐसे जरूरी है कि यहां हमने green दिया यहां भी green देना है हम यहां कुछ भी id दे सकते for the sake of quan unions के लिए मैं यहां green yellow same id दी है अब यह हो गई हमारी drop down list 1 अब हम क्या करेंगे एक दूसरी drop down list बनाएंगे जो कि on the basis अपनी first drop down list के basis फिल आउट होगी तो हम उससे पहले हम एक empty drop down list बनाने पड़ेगी select और उसे हम id दे देंगे d2 तो देखे दोस्तों यह purely using java script है और वोसी फिल आउट करना है कि जब भी हम drop down list में कोई भी data अपना फिल आउट करेंगे इसमें run कर लेता हूँ choose an option fill out करेंगे तो इसका क्या state है यह change state हो रही है मतलब इसमें event listener कौन सा है change event listener that is on change और change event listener इसमें apply हो रहा है तो हम अपने coding में यह apply करता है और by default कुछ भी select नहीं होना चाहिए इसलिए हम यह option ले ले लेंगे select ले ले लेंगे अब हमारा यह javascript का code है कि हम one drop down list on the basis of another drop down list कैसे fill करेंगे तो उसके लिए हम पहले document element id fetch करेंगे document dot get element by id okay now d1 मैं इसलिए आराम से समझा रहा हूं कि आपको पूरी तरह अच्छे से यह code समझा जा जा dot d1 मतलब यहां element हमने किसके चूज किया id d1 मतलब one drop down list हम select कर रहें उसे हम event listener add करेंगे add event listener then क्या कौन साइgment listener change क्यूंकि drop down list में हमारा data change हो रहे है spelling हमें धहन से दालनी है okay correct है now यह data अगर change होता है तो हमें क्या function perform करना है okay हम एक ही type में लिख सकते हैं तो क्या function हमें perform करना है अगर first drop down list का data change होता है तो हम क्या करेंगे लिखे वार यह वारियेबल में डॉपड़वन लिस्ट वन का id स्टोर कर लेंगे कैसे document .getElementById on okay यहां वार यह में इस डॉपड़वन लिस्ट का id स्टोर हो चुका है अब हमें क्या करना है जो option select होगा उसका id फेच करना है मतला येलो सिलिट हो गया तो येलो फेच होना चाहिए, ग्रीन सिलिट हो गया तो ग्रीन फेच होना चाहिए तो कैसे करेंगे हम लेंगे एक वरिबल वैर ए इकोल टू e.options ओके ब्रैकेट में e.selected index .value अब हम क्या चेक करेंगे if a is equal to equal to क्या? green तो हम डॉन डॉन लिस्ट पे क्या फिलिट करेंगे? यहां .value नहीं आएगा यहां सिर्फ सेलेक्ट इंडिंस हागा जो index rate होगा e.options.e.selected index अब हम क्या करेंगे? document अगर a equal to green आया मतलब अगर यह id हमें फेच होई तो हमें drop-down इसके से फिल करने है document.getElementById इस बार d2 go क्यों हमें d2 fill करना है d2 equal to dot inner html equal to opt option option हम यहां पहली close कर देंगे options और इसमें हमें क्या करूंगा? एक ही data fill करता हूं let is green select किया तो green की drop-down list आनी जाहिए और हमें बहुत सारे options select करने की क्यों हमें dot-down list fill तो ctrl-c करता हूं और हमें paste sorry यहां में paste करते जाता हूं इतना काफी है now अब हम क्या करेंगे same edit copy कर देंगे यहां paste कर देंगे if a is equal to equal to yellow तो हमें यहां क्या put करना है green की जगह yellow इसे भी में copy कर लेता हूं जहां जहां green है उसे paste कर देता हूं okay yellow put a good same में दूसरा लेता हूं हमें force select करना है yellow है select किया तो as it is type कर देंगे copy कर लेता हूं paste करता हूं favorite दूसरा तिसरा option का है blue it is blue और यहां हो जाने चाहिए हमारा blue यहां भी हो जाने चाहिए हमारा blue same and okay और last हमारा बचा है क्या red same as it is copy है paste कर देता हूं यहां भी paste करता हूं script tag में javascript का code लगते है हमने document.getElementByIdD1 addEventListener changeEventListener follow किया function में क्या किया e में हमने drop down list की id store कर ली a हमने e.options.e.select index मतलब इसमें से जो भी select होगा उसका id हमने e में store किया और हमने match किया कि if a is equal to green आया तो drop down list green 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 से fill कर दे yellow आया तो yellow yellow से fill कर दे और red आया तो red rate से fill कर दे and so on अब हम इसे run कर देते मैं इसे save कर लेता हूं अपने ब्राउजर में आजाता हूं और यहां दूसरी drop down list देखिए empty आ रही है इधर और जैसे मैं यहां दूसरी drop down list select करता हूं तो हमारा data नहीं आ रहा है देखते हैं error क्या है हमने क्या documentals add additional change function now document.getenable ready e.option.selectedValue selected index dot value देते हैं शायद हमने लिकाल दिया था इसके नहीं आ रहा है okay good green okay green fill out हुआ blue blue fill out हुआ हम yellow fill out कर रहे है तो yellow आ रहा है हम red fill out करेंगे तो red आ रहा है यह था दोस्तों कि हम one drop down के basis पे another drop down list कैसे fill कर रहे है okay हमने just यहां dot value नी दिया था मैंने पहले coding भी दिया था और इसे लिकाल दिया था okay तो error है इसलिए मैंने dot value कर दिया जिसमें inside the value इसमें store हो जाएगे तो यहां हमारी drop down list ready है हम इसे फिर अगर refresh करता हूं तो select करता हूं तो कुछ भी नहीं आएगा मैं green select करता हूं तो green green select हो जाएगा क्योंकि हमने coding ने लिखा है if we say is equal to equal to green then option green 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 then if a is equal to yellow then yellow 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 and then same as blue और red okay तो यह था हमारा दोस्तो how to fill one drop down list on the basis of the another drop down list using JavaScript आगे की वीडियो टोर हम ओर भी ऐसे कुछ ट्रिक्स के बारे में पढ़ेंगे कि हम कैसे drop down list fill कर सकते हैं चैनल को like कीजे subscribe कीजे और अभी के लिए तर्ने होएं